नमस्कार, मैं हूं काव्या कौशिक और आप देख रहे हैं Bihar InShot. शिक्षक नियमावली 2023 जब से लागू हुआ है, इसके लागू होने के बाद जो है ये प्रावधान आया था कि BPSC के द्वारा शिक्षकों का चयन होगा। तो अब बता दें कि इसी कड़ी में अब खबर निकल के आ रही है कि BPSC जल्द जो है सिलेबस जारी करेगा और तमाम अपने डिटेल्स देगा कि किस तरीके से शिक्षकों का चयन किया जाएगा। बता दें कि 2023 शिक्षक नियमावली लागू होने के बाद शिक्षक लगातार विरोध कर रहे हैं कि वो जो है परीक्षा नहीं देंगे, उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा मिलना चाहिए, सामान्य काम का सामान्य वेतन भी मिलना चाहिए। इसी कड़ी में आपको बता दें कि अब BPSC जो है शिक्षक भर्ती का सिलेबस जल्द जारी करेगा। प्रधान शिक्षक और हेडमास्टर के सिलेबस से मिलता जुलता सिलेबस होगा। सिलेबस में सिर्फ थोड़े बहुत बदलाव होंगे। अभ्यर्थी प्रधान शिक्षक और हेडमास्टर के सिलेबस के आधार पर तब तक तैयारी शुरू कर देने की BPSC के द्वारा ये आदेश जारी किया गया है कि जो पहले जो सिलेबस है प्रधान शिक्षक और हेडमास्टर का जो सिलेबस था उसके आधार पर आप तैयारी शुरू कर दें। वैसे BPSC जल्द ही सिलेबस भी जारी कर देगा कि आखिर किस तरीके के सवाल पूछे जाएंगे, BPSC के द्वारा किस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे जो एग्जाम में शिक्षकों से पूछा जाएगा हेडमास्टर और प्रधान शिक्षक के बहाली के लिए। आपको बता दें कि जब से ये नियमावली लागू हुआ है, बिहार के अन्य जिलों से, तमाम जिलों से ये खबर निकल के आती है कि शिक्षक जो है आए दिन धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, उन्हें BPSC की परीक्षा नहीं देनी है, उनको राज्यकर्मी का दर्जा चाहिए, सामान्य काम का सामान्य वेतन चाहिए। लेकिन अब इसी कड़ी में जो है ये बात निकल के आई है कि bpsc syllabus जो है वो जल्द जारी करने वाला है। सिलेबस जो है मिलता जुलता पहले जो हेडमास्टर और प्रधान शिक्षक होते थे उनके आधार पर BPSC के द्वारा ये कहा गया है कि तब तक अभ्यर्थी जो है अपना पढ़ाई शुरू कर दे, तैयारी शुरू कर दे, क्योंकि BPSC जल्द से जल्द इस पे काम करना शुरू कर देगा। सिलेबस भी जारी होगी और परीक्षा की तिथि, फॉर्म भरने की तिथि भी जल्द से जल्द जारी कर दी जाएगी। ऐसे में आपको बता दें कि ये शिक्षकों के लिए बड़ा अपडेट है। जो शिक्षक बनना चाहते हैं, हेडमास्टर बनना चाहते हैं, उनके लिए बड़ा अपडेट है कि पहले का जो प्रधान शिक्षक और हेडमास्टर का सिलेबस है, जो क्वेश्चन का पैटर्न है, उसके आधार पर आप तैयारी शुरू कर सकते हैं। हालांकि BPSC जल्द ही सिलेबस का जो है वो भी जारी करेगा कि सिलेबस में आखिर कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे, ये तमाम चीज़ों को BPSC जल्द जारी कर देगा। ऐसे में BPSC का कहना है कि सिलेबस में सिर्फ थोड़े बहुत ही बदलाव किए जाएंगे। पहले जो प्रधान शिक्षक और हेडमास्टर के बहाली के लिए BPSC जो क्वेश्चन पूछता था उसी के आधार पे थोड़े बहुत चेंजेस करके सवाल इस बार पूछे जाएंगे, जिसमें शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। ऐसे में आपको बता दें कि BPSC ने कह दिया है कि सिलेबस जल्द जारी होगा, आप तैयारी शुरू कर दें। तमाम जो शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया है वो BPSC जल्द से जल्द शुरू करने वाला है। तो ये शिक्षक भर्ती को लेकर बड़ा अपडेट आया है। BPSC ये अपडेट जारी कर दिया है कि सिलेबस जल्द जारी हो जाएगा। तो फिलहाल के लिए खबर में इतना ही। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।